Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज के इस वीडियो में आपको ब्राइडल ब्लाउज़ की कटिंग एंड स्टिचिंग बना बताने वाली हूँ। जो हेवी ब्लाउज़ होता है ना लहंगे का, वो बनाना बताने वाली हूँ कि उसे किस तरीके से बनाते हैं। उसका जो नेक बहुत ज़्यादा चौड़ा होता है उसे छोटा करना या मतलब जो भी है वो इस वीडियो में आज आपको मैं बताने वाली हूँ। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पर जो हम पहले मैं आपको ये बता दूँ कि आ, इस तरीके से हमारा जो नेक ज़्यादा चौड़ा है ना, इसका चौड़ा ही आता है, तो इसे हम आ, कम कैसे करें ये भी आपको करेंगे, वो भी आपको इसको इसके अंदर देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपकी जो फुल लेंथ है ना वो आपको देख लेनी है कितनी है। अगर आप चाहो ना तो नीचे के साइड से इसमें डिज़ाइन बनी हुई है, अगर हम नीचे से कम करेंगे तो डिज़ाइन ही हट जाएगी, इसलिए हम ऊपर से इसमें कम करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले इसका जो अस्तर है ना उसको मैं कटिंग करूँगी। तो यहाँ पर मैंने पहले से निशान लगा लिया, जो हमें फुल लेंथ चाहिए ना वो साढ़े बारह इंच चाहिए, तो मैंने यहाँ पर तेरह इंच ले लिया है। फिर वो हाफ़ इंच हमारा सिलाई में चल जाएगा। तो शोल्डर है ना वो मैंने पाँच इंच लिया है, क्योंकि ये बहुत ही दुबली पतली सी दुल्हन का है तो इसलिए पाँच इंच लिया है। और आर्म होल आपको आपके आर्म होल के हिसाब से लेना है, तो मैंने छः इंच लिए और एक इंच की इसके अंदर गोलाई दी हुई है। फोर्थ पार्ट लेना है आपको आपके चेस्ट का और फोर्थ पार्ट आपको लेना है आपके वेस्ट का, तो यहाँ पर दोनों ले लेना है। और उसके बाद में एक एक इंच के हमारे पीछे की साइड पे भी वो आएंगे, टक्स आएंगे, इसलिए हम इसके जो कमर का हमने साइज़ लिया ना उस पर हमने हमने जो चेस्ट का लिया ना उसी से नीचे उतार देंगे इसको और वहीं से कट करेंगे, क्योंकि वो हाफ हाफ इंच हमारा कट सिलाई में जाएगा ना तो वो हो ही जाएगा। और हाफ इंच इस यहाँ पर मैंने एक्स्ट्रा और लिया है क्योंकि कम ना पड़े मेरा कपड़ा इसलिए। और अगर एक्स्ट्रा होता है तो मैं जब उसमें फ़िटिंग की सिलाई लगाऊंगी ना तो मैं उसको आ, कट कर दूँगी वहाँ से। तो यहाँ पर ये मेरा तैयार हो गया है, मतलब मैंने कट कर लिया। ये बैक का साइड था और फ्रंट का भी सेम इसी तरीके से कटेगा। तो हमें कपड़े के ऊपर ना इसको सिंपल तरीके से रख लेना है। हम इसे प्रिंसेस कट वाला बनाने वाले हैं, कोई बेल्ट वाला नहीं, कुछ नहीं, क्योंकि वर्क इसमें पहले से किया हुआ है तो उस पर हम नहीं बना पाएंगे बेल्ट वाला। तो सेम इसी पे ना हमें बस इसके ऊपर इसको ड्रॉ कर लेना है जैसा वो है उसके ऊपर। और यहाँ पर ध्यान रखना है कि आपको यहाँ पर हाफ़ इंच बढ़ा कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर हाफ़ इंच और बढ़ाया है क्योंकि हमारे टक्स डलेंगे और हमें मुझे ज़्यादा चौड़े टक्स नहीं डालने, सिंपल थोड़े थोड़े से डालने। तो यहाँ पर मैंने सिर्फ हाफ़ इंच लिया है, मतलब एक इंच के करीब लिया है, तो वो आ, हो जाएगा मेरा बराबर। तो यहाँ पर आर्म होल की गोलाई भी देना बहुत ज़रूरी होता है फ्रंट के साइड में, तो यहाँ पर हाफ़ इंच की मैंने आर्म होल की गोलाई भी दे दी है और बस इसको भी मैं कट कर लूँगी। यहाँ पर इसको भी मैं कट कर लूँगी और उसके बाद में फिर हमारी जो स्लीव है ना उसे कट कर लेंगे। और फिर उसके बाद में हमारा जो मेन अस्तर है ना, मतलब जो ब्लाउज़ है वर्क वाला, उसको अस्तर के ऊपर रख के कैसे कट करेंगे ये मैं आपको बताऊंगी। पहले मैं इसको कट कर लेती हूँ। यहाँ पर मैंने अपने जो आगे और पीछे का दोनों का फ्रंट और बैक दोनों साइड को कट कर लिया है। उसके बाद में हमारी जो स्लीव है पहले उसे कट करेंगे, फिर हमारा मेन फैब्रिक जो है उसे कट करेंगे। तो यहाँ पर स्लीव को स्लीव में साढ़े तीन इंच की रखूँगी क्योंकि मुझे साढ़े तीन इंच की ही चाहिए और इसको इसलिए मैं इसको चार इंच की लूँगी। चार इंच इसलिए ले रही हूँ क्योंकि वो हाफ़ हाफ़ इंच ऊपर नीचे दोनों साइड से फोल्ड होगा तो वो हो जाएगा साढ़े तीन इंच, इसलिए मैंने चार इंच लिया है। तो यहाँ पर तीन इंच पे मैंने निशान लगाया है, तीन इंच पे निशान लगाया। उसके बाद में यहाँ पर आपको देख लेना है कि आपके आर्म होल के हिसाब से आपको ना यहाँ पर इसकी वो लेना, जितना आपने आर्म होल लिया था ना उतना ही यहाँ पर आपको इसकी ये चौड़ाई लेनी है और यहाँ से यहाँ तक पे इस तरीके से गोलाई दे देनी है। और यहाँ पर जो हमारा जो ये नीचे के साइड है, पहले आपको आपके ब्लाउज़ के ऊपर ब्लाउज़ में कितना है, जिस ब्लाउज़ जिसके जिस ब्लाउज़ से आप नाप से बना रहे हो उसको देख लेना कितना है। तो यहाँ पर ये मेरा पाँच इंच है, पर यहाँ पर इसका जो इसका जो पूरा है ना स्टिचिंग के बाद में तो वहाँ पर वो सात इंच आ रहा है, तो सात इंच में यहाँ पे लूँगी क्योंकि एक इंच हमारा एक्स्ट्रा अंदर से वो होना ही चाहिए, क्योंकि कभी टाइट और ढीला करना पड़े तो और एकदम फिटिंग का भी नहीं बनता है, इसलिए थोड़ा सा लूज़ लूँगी और यहाँ पे इस तरीके से इसकी कटिंग कर लूँगी। इसकी कटिंग भी मेरी पूरी हो गई है। अब इसके बाद में हमारा जो मेन फैब्रिक है ना उसके ऊपर रख कर और कट कर लेंगे। तो यहाँ पर मेरी डिज़ाइन जो है वो ऐसी बनी हुई वर्क किया हुआ है। तो यहाँ पर जो मैंने सबसे पहले ना मैं फ्रंट साइड का कट करूँगी, तो यहाँ पर इसको इस तरीके से यहाँ पर ऊपर इसके ऊपर रख लेंगे। यहाँ पर मैंने इस तरीके से सिर्फ रख कर कट किया, अगर आप चाहो तो पिन अप कर सकते हो। पिन अप करके अगर आप करोगे ना तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा ईजी होगा कट करना, पर मैंने सिंपल ऐसे ही रख लिया। बराबरी से आपको इस तरीके से रख लेना है कि आपके जो वो नीचे की जो डिज़ाइन है ना, वर्क है, उसके ऊपर से बराबरी से रखना है और ऊपर की डिज़ाइन भी एकदम बराबर से आनी चाहिए इस तरीके से दोनों साइड से। आप इसको पहले तो अगर आप कट करते हो ना तो उसको पिन अप कर लो और उसके बाद में ही कट करें, क्योंकि अगर ऐसे कट करोगे ना तो वो इधर उधर हो जाएगा। तो इसलिए मैंने तो ऐसे ही कर लिया, पर उसको पिन अप करके करेंगे तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो यहाँ पे इसको मैं पहले कट कर लूँगी और सेम इसी तरीके से मैं अपना जो बैक का साइड है ना उसको भी मैं सेम इसी तरीके से कट करूँगी। नीचे की साइड से हमारा जो मेन फैब्रिक है ना उसमें हमको हाफ इंच कपड़ा जो है ना वो एक्स्ट्रा लेना है, क्योंकि वो फोल्डिंग में भी चला जाएगा, एक्स्ट्रा ही लेना है, डिज़ाइन के पास से नहीं लेना है। तो यहाँ पर मेरा फ्रंट का साइड तो कट के तैयार हो गया, उसके बाद में हमारा बैक वाला भी कट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने अपना फ्रंट और बैक दोनों को ही कट कर लिया। स्लीव को हम इसका जो है ना वो एंड में जब लगानी होगी, हम जब कट करेंगे तो यहाँ पर आप ध्यान से देखें कि यहाँ पर ना आपको मेरा जो फ्रंट वाला जो नेक है ना वो बहुत ही ज़्यादा चौड़ा है, तो उसको थोड़ा सा मैं कम करूँगी, हाफ़ इंच के करीब कम करूँगी, ज़्यादा नहीं। तो उसको कम करने के लिए हमें क्या करना है, हाफ़ इंच यहाँ से ऊपर से लेकर यहाँ तक यहाँ से लेकर यहाँ तक सिलाई लगानी। तो मैंने यहाँ पर अपने इसके अंदर ना बीच में सिलाई लगा लिया और आप देख सकते हो नेक थोड़ा सा सकड़ा हो गया है और उसके ऊपर अस्तर ऐसे रख के देख रहे हो तो अस्तर एकदम बराबर आ रहा है। तो ये हो गया हमारा। उसके बाद में क्या करना है कि हमें हमारा जो अस्तर कट करा था ना, हमने उसको नीचे रखना है और उसके ऊपर उल्टा करके इसको रखना है। ब्लाउज़ के जो ब्लाउज़ वाला हमने कट किया था ना, उसके ऊपर से तो यहाँ पर से डिज़ाइन एकदम बराबर दिख रही है और डिज़ाइन के एकदम कॉर्नर पे से हमको सिलाई लगानी है। और इस, इसे सिलाई लगाएं तो बहुत ही ध्यान से लगाएं और धीरे धीरे लगाना है, मशीन की स्पीड को थोड़ा कम करके, नहीं तो वो सिलाई इधर उधर होगी ना तो हमारी डिज़ाइन जो है ना वो दब जाएगी या इधर उधर हो जाएगी तो अच्छी नहीं लगेगी, इसलिए धीरे धीरे यहाँ पर हमें ये सिलाई को इस तरीके से लगा लें। यहाँ पर जो है वो मेरी सिलाई जो है ना वो पूरी लग गई है। अब हम इसको कट कर लेंगे। इसको कट कर लेने के बाद में यहाँ पर कट लगाना बहुत ज़रूरी होता है, तो इसलिए यहाँ पर भी पहले कट लगा दूँगी। फिर उसके बाद में हम इसे फोल्ड कर, मतलब इसको फोल्ड करेंगे दूसरे साइड पे। यहाँ पर इस तरीके से इसे कर लिया है मैंने, एकदम बराबर से रख के यहाँ पर इसको एकदम ठीक से बराबर से रखना है। उसके बाद में धीरे धीरे एकदम कुंदन पे ना सिलाई लगे, सुई ना लगे, वरना सुई टूट जाएगी आपकी। इसे कोने कोने पे सिलाई लगा। अब हम यहाँ पर हमारा जो प्रिंसेस कट का मतलब हमें जो सिलाई लगानी है ना वो हमें देख लेनी है। तो यहाँ पर हम किस तरीके से अपना जो चोली जो है ना, चोली का फ्रंट साइड उसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर रखेंगे। और उसके बाद में हमारा जो टक्स जो होते हैं ना प्रिंसेस कट के, उसका हम निशान लगाएंगे पहले तो कि कितनी दूर पे लगाना है। तो यहाँ पर मैं साढ़े तीन इंच मतलब थ्री पॉइंट फाइव इंच पे मैं यहाँ पर निशान निशान लगाऊंगी। तो यहाँ पर और ऊपर के साइड पे चार इंच पे निशान लगाऊंगी। चार इंच पे निशान लगा लिया। उसके बाद में बस इससे सिंपल यहाँ पर इस तरीके से प्रिंसेस कट का जो शेप होता है ना उस तरीके से शेप दे देना है। बस इस तरीके से शेप दे देना है यहाँ पर इस तरीके से। और इससे ना हमें दूसरे साइड पे भी प्रेस कर लेना है, इसे इसके ऊपर फोल्ड करके यहाँ पर इसे फोल्ड करके और दूसरे साइड पे भी इसको थोड़ा सा ऐसे करके प्रेस कर लेना है। और उसके बाद में वहाँ पर सिलाई लगानी है। ये निशान इस साइड पे बन गया, तो पहले मैं इसे थोड़ा डार्क कर लूँ ताकि वो ठीक से दिख पाए। ये बना लिया मैंने यहाँ पर, इसके जैसा सेम निशान सेम जगह पे बनाया हुआ, इस तरीके से बनाओ तो सेम बनता है एकदम। तो यहाँ पर दोनों साइड पे मैंने बना लिया आएगा। उसके बाद में हम क्या करेंगे कि हम इसके ऊपर पहले सिलाई लगाएंगे यहाँ से लेकर यहाँ तक, और उस पर इसको भी इसको इस सिलाई इसी को निशान को हम दूसरे साइड पे भी बनाएंगे और उस पर सिलाई लगाएंगे। यहाँ पर पहले हम सिलाई लगा लेंगे। बस इस तरीके से सिंपल इसी तरीके से हमें सिलाई लगानी है पूरे में नीचे तक दोनों साइड पे।
साइड पर मैंने यहाँ पर सिलाई जो है वो लगा लिया। उसके बाद में हमें क्या करना है कि यहाँ पर सिलाई की जो यहाँ पर जो कांच है और कुंदन है ना कड़क वाले, अगर वो छोटे वाले कुंदन है ना तो उससे कोई दिक्कत नहीं आती। अगर बड़े वाले कुंदन और कांच हो ना तो उसको हमें निकालना पड़ेगा, नहीं तो हमारी मशीन की सुई टूट जाएगी और हमारी सिलाई जो है ना वो परफेक्ट आएगी भी नहीं। तो उसके लिए यहाँ पर सबसे पहले ना मैं इसकी जो कुंदन थे वो मैंने निकाल ली और कांच, और उसके बाद में अभी जो निशान था ना हमें इस पर जिस पे सिलाई लगाई हुई है तो सिलाई लगाई ना वहाँ पर हमें क्या करना है कि इस तरीके से इसको रख, इस तरीके से फोल्ड करना है और जितना भी जितना भी चौड़ा टक्स आप डालना चाहते हो उस टाइप से डालना है। यहाँ से यहाँ तक आपको सिलाई लगानी है। यहाँ पर ना मैं दोनों ही साइड पे इस, इस तरीके से मैंने एक एक इंच का टक्स डाल रही हूँ नीचे के साइड से और ऊपर के साइड से हाफ इंच का। तो दोनों साइड पे मुझे यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है। अब दोनों साइड की सिलाई मेरी लग गई है। तो यहाँ पर आप देख सकते होगे कि प्रिंसेस कट वाला शेप जो है वो बन करके इस तरीके से आ गया है। अच्छा लग रहा है, सिंपल तरीका है बहुत ही ज़्यादा। और ये अभी हम बैक का साइड जो है ना उसको भी सेम जिस तरीके से हमने फ्रंट वाला तैयार किया था ना सेम उसी तरीके से हम बैक वाले को भी यहाँ पर इस तरीके से इसके ऊपर रखेंगे। तो यहाँ पर जो है ना हमारा नेक पहले से ही कम है, मतलब यहाँ पर ज़्यादा चौड़ा नहीं है, ऊपर की साइड से नीचे से चौड़ा है पर वो चलेगा, पर यहाँ ऊपर से चौड़ा नहीं, इसलिए हमें इसको कम या कुछ करना नहीं है। तो हमारा ये पहले से ही बराबर है। तो यहाँ पर भी मैं इसी तरीके से सेम जो फ्रंट में किया था उसी तरीके से धीरे धीरे रख कर यहाँ पर पूरे नेक के अंदर सिलाई लगा लूँगी। और यहाँ मेरी पूरे नेक की जो है वो सिलाई लग गई है। और उसके बाद में हम इसको कट कर लेंगे। कट करने के बाद में हाफ हाफ इंच का जो हमने कपड़ा छोड़ा उसके ऊपर कट लगा लेंगे। और कट लगा लेने के बाद में हम इसको भी इस तरीके से सीधा कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कितनी बराबर से ये जो कोने की सिलाई है वो आई है, एकदम बराबर से। और सेम इसी पहले जो हमने किया था उसी तरीके से यहाँ पर पूरे में मैंने सिलाई लगा लिया। उसके बाद में हम नीचे के टक्स डाल देंगे, वो है हाफ हाफ इंच के डालेंगे। हाफ हाफ इंच के डालेंगे तो वो एक एक इंच के हो ही जाएंगे। तो वो मैंने डाल लिए यहाँ पर। तो अब हमारी जो स्लीव है ना उसको कट करेंगे। तो स्लीव जो है हमने पहले से अस्तर जो है वो तो कट कर लिया था और इसका जो मेन है ना वो हम कट करेंगे और इसका जो पीस है उसको हम कट करेंगे। तो यहाँ पर ये डिज़ाइन पहले से ही बनी हुई, तो हमको हमारी एक स्लीव लेनी है और इस तरीके से इसके ऊपर एकदम बराबर करके रखनी है, दोनों साइड से एकदम बराबर करके रखनी है। इसको पिनअप कर लेना है। यहाँ पर मैंने पिनअप नहीं किया है पर आप करें तो अगर आपको दिक्कत आती तो आप पिनअप करके ही लगाएं। तो यहाँ पर एकदम बराबर से दोनों साइड से कितने कितने स्लीव मतलब बाहर के साइड बिना डिज़ाइन के बच रही है, दोनों साइड से एकदम बराबर होनी चाहिए और बराबर करके रख के और हमें इसको कटिंग कर लेनी है। और जहाँ पर हमारी डिज़ाइन है ना वहाँ पर हमको हल्का सा हाफ इंच का कपड़ा छोड़ना है ताकि हमें सिलाई भी हमारी सिलाई में भी जाएगा वो, इसलिए हाफ इंच का कपड़ा मैंने यहाँ पर छोड़ कर वो इस तरीके से यहाँ पर सिलाई लगा रही हूँ। तो यहाँ पर दोनों स्लीव को मैं इसी तरीके से कट कर लूँगी, सेम इसी तरीके से।
यहाँ पर मैंने सेम इसी तरीके से दोनों स्लीव को कट किया। उसके बाद में अब क्या करना है कि इसके अंदर हम सिलाई लगाएंगे। तो सेम जिस तरीके से हमारे फ्रंट और बैक के पार्ट को हमने सिलाई लगाई है उसी तरीके से इसको इसके ऊपर इस तरीके से उल्टा रखेंगे और इसकी जो डिज़ाइन है ना उसके कोने पे से एकदम अच्छे से सिलाई हम लगा लेंगे। जितना कपड़ा छूट रहा है उसे छोड़ के एकदम डिज़ाइन के एकदम कोने पे से लगानी है सिलाई हमको, ताकि वो डिज़ाइन अच्छे से आगे के साइड पे दिख पाए। तो यहाँ पर कोने पे रखकर हमको सिलाई लगा लेनी है, दोनों पे इसी तरीके से लगा। तो ये मेरी आप देख सकते हो ये वाली सिलाई तो लग लग कर हो गया है। उसके बाद में हमें इसको फोल्ड करना है इस तरीके से और कोने पे से रख कर इस तरीके से यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है। ऊपर की सिलाई तो हमारी हो गई है ऊपर की साइड की, पर अब हमको ये वाली सिलाई जो हमारा कपड़ा ऊपर की साइड से हाँ, एक दूसरे से अलग है ना, अब हमको उसको ज्वाइन करना है, मतलब यहाँ से सिलाई लगा लेनी, तभी अच्छे से हमारी जो स्लीव हमारे मतलब ब्लाउज़ के अंदर लग पाएगी। यहाँ से सिलाई लगाकर जो एक्स्ट्रा कपड़ा उसको हम कट कर लेंगे। तो सेम इसी तरीके से हमें हमारी जो दूसरी वाली स्लीव है ना उसको भी सेम इसी तरीके से हमको तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर मेरी स्लीव जो है बनकर तैयार हो गई। उसके बाद में हमारे जो फ्रंट और बैक का पार्ट था उन दोनों को एक के ऊपर एक इसे सीधे साइड अंदर करके और उल्टे साइड बाहर करके इनके जो शोल्डर है ना इनको हम पहले स्टिच कर लेंगे, ताकि हमारी जो हम स्लीव है ना वो लगा सकें। तो स्लीव हमको इस तरीके से यहाँ पे लगानी है। तो यहाँ पर हमें शोल्डर को यहाँ पर इस तरीके से रखना है। उसके बाद स्लीव को इस तरीके से पकड़ के स्लीव का जो सेंटर पॉइंट है ना यहाँ पर कोने पे, उसको यहाँ पे इस तरीके से पकड़ना है और यहाँ पर उसको आपको नाप लेना है कि कितना कितना क्या आ रहा है। तो यहाँ पर मेरा एकदम बराबर आ रहा है। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरे में हमको दोनों साइड की स्लीव जो है वो लगा लेनी है। दोनों स्लीव जो है वो मैंने लगा लिया है। अब मुझे यहाँ पे क्या करना है कि इसका जो पीछे के साइड का जो हुक हाई का है ना वो मुझे बनाना है हुक लगाने का। तो पीछे की साइड ही हुक लग पाएंगे, आगे बहुत ज़्यादा भरा हुआ है ब्लाउज़ तो बहुत ज़्यादा मोटा हो जाएगा, इसलिए एकदम सेंटर में बीच में हमें कट लगा देना है, मतलब पूरा कट कर लेना है। उसके बाद में हमारी जो हुक पट्टी और हाई की पट्टी दोनों हमको लगा लेनी है। उससे लगाना सिंपल है। यहाँ पर सबसे पहले हमको हमारे जो कुंदन है ना ये बहुत ज़्यादा दिक्कत देते हैं सिलाई में, इसलिए इसको निकाल लूँगी। और दो पट्टियाँ मैंने यहाँ पे कट की हुई है, तो इन दोनों पट्टियों को कट करके एक बाहर के साइड और एक अंदर के साइड में दोनों को लगा लूँगी। यहाँ पर मैं दोनों साइड की पट्टियाँ जो है ना उनको लगा लूँगी इस तरीके से, जैसे हम सिंपल हमारे ब्लाउज़ में लगाते हैं ना उसी तरीके से सेम लगानी है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। और ये मैंने दोनों पट्टियों को लगा लिया है। यहाँ पर हमारा ये तो हो गया। उसके बाद में हमको हमारी साइड की सिलाई लगानी है। इस तरीके से पहले सीधा कपड़ा मतलब सीधा करके ब्लाउज़ को और नीचे तक में पूरे में नीचे तक में एकदम कोने पे से हमको सिलाई लगानी है दोनों साइड से। तो यहाँ पर मैंने कोने पे से रख कर ना पहले तो मैंने सिलाई लगा लिया है और एक्स्ट्रा कपड़ा जो था ना उसको कट कर लिया। उसके बाद हम इसको उल्टा करेंगे तो वो सिलाई हमारी अंदर चली जाएगी और एकदम अच्छे से दिखेगा हमारा ब्लाउज़ और चुभेगा भी नहीं वो अंदर से। तो यहाँ पर इस तरीके से इसे फोल्ड मतलब अच्छे तरीके से पकड़ के फोल्ड करके कपड़ा हमारा दबे ना ऐसे करके और हमें सिलाई लगा लेनी। सिलाई लगाने के बाद में हमारी ये सिलाई जो है वो तो लग गई। अब हमें सिर्फ हमारी फिटिंग की सिलाई वो हमें हमारे हिसाब से लगानी है। तो यहाँ पर ये कम से कम दो इंच का कपड़ा है, तो यहाँ मैंने चौड़ा थोड़ा कपड़ा लिया। और यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि आपके डिज़ाइन के ऊपर नहीं आना चाहिए, मतलब सिलाई एकदम कोने कोने पे से रख कर यहाँ पर सिलाई जो है वो लगा लेनी है। तो यहाँ पर ना मैंने सिलाई एकदम कोने कोने पे से ध्यान से एकदम, उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगा, इसलिए मैंने उसका वीडियो नहीं बना पाई, इसलिए मैंने यहाँ पर पूरे में सिलाई लगा लिया। उसके बाद में अब इसके तरीके से हम यहाँ पर फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके पूरे में सिलाई लगा लेंगे। तो ये फोल्ड करके मैंने सिलाई लगा लिया पूरे में। और ये हमारा ब्लाउज़ जो है वो पूरा बन के तैयार हो गया। आप देख सकते हो इसके नेक जो है कितना फिनिशिंग से बना है और ये प्रिंसेट वाला मैंने बनाया तो कितना अच्छे से इसके मतलब आगे से भी बना है पीछे से भी बना है। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। ऐसे ही आपको बहुत सारे वीडियोस आगे भी देखने को मिलेंगे, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और प्लीज़ मुझे कमेंट करके ये बताइए कि ये वीडियो कैसी थी, आपको अच्छी लगी या नहीं लगी। प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और वीडियो अगर एंड तक देखी हो तो उसके लिए थैंक यू.